अज हम बनाएंगे चार तरा के अमुल कुल मिल्क तो शुदू करते हैं रेसिपी अमुल कुल मिल्क गरपे बनाने के लिए मैंने एक पैन में सवा लिटर दूद लिया है दूद फैट वाला नहीं लेना है और दूद कोई भी गरम या ठंडा कोई भी चलेगा ये मैंने एक लिटर दूद डाला है और उस पे एक कप और यानी सवा लिटर दूद मेंने लिया है अब इसमें से करीब दो चमच जितना दूद हम एक बाउल में निकाल देंगे क्योंकि इसमें हमें कुछ पाउडर एड करने है और बाकी की दूद को हम फ्लेम ओन करके गरम करने के लिए रख देंगे साइड में निकाले इस दूद में हम डालेंगे 1 टेबल स्पून कॉन फ्लोर एंड 4 टेबल स्पून मिल्क पाउडर ये डेरी वाइटनर है आप कोई भी मिल्क पाउडर या डेरी वाइटनर ले सकते हो दोनों पाउडर को हम मिल्क में अच्छे से मिक्स कर देंगे स्लो फ्लेम पे रखे इस दूद के अंदर हम डालेंगे 1 गाफ कप शुगर शुगर का प्रपोर्शन आप अपने टेस्ट के अकोडिंग कम्या ज्यादा कर सकते हो एंड 1 कप पानी क्योंकि हम सबको पता है कि अमुल कुल दूद थोड़ा पतला आता है इसलिए हम इसमें पानी एड़ कर रहे है इसे ऐसे कॉंस्टंटली एक या दो मिनिट के लिए हिलाएंगे ताकि शुगर निचे चिपक न जाए शुगर मेल्ट हो गई है अब हम थोड़ा थोड़ा करके ये कॉंफलोर एंड पाउडर मिल्क का जो मिशन है वो हम इसमें डालेंगे और इसे ऐसे कॉंस्टंटली हम हिलाएंगे अब इस मिशन को दो या तीन उबालाए तक तब तक हम कुक करेंगे ये दूद हमारा उबल रहा है तो ये एकदम परफेक्ट है आप देख सकते हो इसमें अच्छे से उबाला रहा है तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे इस मिशन को हम ऐसे कॉंस्टंटली हिलाते हुए रूम टेम्परेचर पर आने देंगे ताकि इसमें मलाई की परत ना जमें और हमें जो मिशन चाहिए वैसा हमें मिल जाए तो इसे हम zoom temperature पर आने देंगे ये हमारा दूद ठंडा हो गया है अब हम सब flavor के milk बनाएंगे तो पहले हम एक बावल में करीब सवा कब जितना दूद अलग से ले लेंगे पहले हम बनाएंगे केसर flavor का दूद तो उसके लिए मैंने ये एक बड़ी चुटकी केसर को गरम दुद में भिगो के रख दिया था वो हम इसमें डाल देंगे ताकि हमें कोई भी essence की जरूरत ना रहे अगर आपको थोड़ा ज्यादा गाड़ पिला color चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा color एड़ कर सकते हो ये मुझे थोड़ा सा light लग रहा है इसलिए मैं इसमें सिर्फ एक बुंद जितना lemon yellow color डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से mix कर देंगे अब इस केसर वारे milk को हम ऐसे छान लेंगे ताकि केसर सब उपर रह जाए क्योंकि ये मुल्क के milk में अंदर कोई कुछ भी नहीं आता तो इसे हम ऐसे एक जार में भर्क देंगे अब हम दूसरी flavor बनाएंगे तो उसके लिए भी सवाकब जितना milk एक बरतन में ले लेंगे जोस फ्लिवर का milk बनाने के लिए पहले हम दूद में तिन ड्रॉप जोस एसेंस डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर एड करेंगे और इसे मिक्स कर देंगे आप इसकी जगा रोस का इमल्जन भी यूज कर सकते है जिसमें एसेंस एन कलर दोनों आते है ये दोनों आपके पास नहीं है तो आप इसमें दो चमज दुआपजा भी डाल सकते हो इससे भी इसकी flavor और टेस्ट बहुत ही अच्छे आते है तो ये हमारा जोस फ्लिवर का मिल्क रेडी है इसे हम चांड लेंगे तो ये हमारा जोस फ्लिवर का मिल्क रेडी है अब हम अमुल का चॉकलेट मिल्क बनाएंगे तो उसके लिए मैंने सवा कब दूर एक बरतन में ले लिया है उसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून कोको पाउडर ये डार्ट कोको पाउडर है आपके पास जो भी है वो आप डाल सकते हो प्रामत जितना चॉकलेट का सीरप ये मैंने गर्पे बनाया है इसे हम अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे इसे भी हम चान लेंगे तो ये हमारा अमूल का चॉकलेट मिल्क रेडी है हमने डार्ट कोको पाउडर यूज किया था इसलिए इसका कलर थोड़ा डार काया है अब हम लास्ट फ्लेवर अमूल, कुल, कैफे यानि की कॉफी फ्लेवर बनाएंगे तो उसके लिए जितना बचा था वो सारा दूद मैंने ले लिया है इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून इंस्टेंट कॉफी पाउडर तो अगर आपको कॉफी की फ्लेवर ज्यादा चाहिए तो आप ज्यादा डाल सकते हो और कम चाहिए तो आप इससे भी थोड़ा कम कर सकते हो मेरे गर में सब डाल कॉफी पसंद करते है इसलिए मैंने थोड़ी ज्यादा ही ली है इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ये भी रेडी है इसे भी हम चान लेंगे तो तयार है अमूल कुल कैफे इन सबी मिल्क को आप फ्रीज में ठंडा करके फिर यूज कर सकते हो तो तयार है समर के लिए एकदम प्रापर और बच्छों की एकदम फैवरिट फ्लेवर चार तरह के कुल कुल मिल्क एंजोई